Hello friends, how are you? I wish you all happy Republic Day. गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं PROF. SS TIWARI आज एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके सामने लेकर आया हूँ। आप, अ, इस महान पुरुष को देख सकते हैं, इनका नाम है पिंगली वंकैय्या। हो सकता है आपने पहली बार इनका नाम सुना हो या पहली बार इनके चेहरे को देखा हो, लेकिन ये कोई मामूली इंसान नहीं है। भारत से और भारत के तिरंगे से इनका बहुत गहरा रिश्ता है। पिंगली वंकैय्या को हम फ्लैग मैन के तौर पर भी जानते हैं क्योंकि इन्होंने ही हमारे तिरंगे झंडे को डिज़ाइन किया था। जी हाँ, 1921 में पिंगली वंकैय्या ने इस झंडे का, इस तिरंगे का निर्माण किया, डिज़ाइन किया और इसको करने के लिए उन्होंने 30 अलग-अलग देशों के झंडों का बारीकी से अध्ययन किया। तब उनको ये एक यूनिक एक डिज़ाइन जो कि भारत को बहुत अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता था, उन्होंने डिज़ाइन किया। आपको, अ, आइडिया होगा कि, अ, हमारा जो तिरंगा झंडा है उसमें 3 कलर होते हैं। आपने देखा है ग्रीन, वाइट एंड केसरी। इसमें जो केसरिया रंग है, ये केसरिया रंग पहले नहीं था, ये पहले लाल रंग का था। लेकिन, अ, कई बार, अ, लाल रंग को, अ, ब्लड और वॉर के तौर पर भी थोड़ा देखा जाता है, इसलिए ये सजेस्ट किया गया कि लाल रंग की जगह केसरिया रंग होना चाहिए। और पहले अशोक चक्र की जगह चरखा हुआ करता था, लेकिन बाद में, अ, इसे और थोड़ा सा अमेंडमेंट किया गया, इसमें थोड़ा सा चेंजेस किया और फाइनली जो आज तिरंगा हम देखते हैं वो हमारे सामने है। और ये आंध्र प्रदेश के मछलीपत्तनम, अ, नाम के शहर में पैदा हुए थे। और ऐसे बहुत से लोग हैं भारत में जिनको, अ, गुमनामी, गुमनामी ने घेरा, जो कि, अ, बहुत इनफेमस हैं, जिनको फेमस होना चाहिए था, जिनको वो मान सम्मान मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं मिला। लेकिन आज मेरे मन में ये विचार आया कि मुझे इनके बारे में आपको जो है कुछ बताना चाहिए। आप इसे अधिक से अधिक शेयर करें, इस चैनल को आप लाइक और शेयर कर सकते हैं। And I really thank, uh, thankful, uh, for your support, for your motivation, and, uh, I really salute your patriotism. Thank you. Thank you so much guys. I am signing out. Please keep share and keep subscribing. Thank you so much.